हाँ तो प्यारे बच्चों, एक बार फिर सभी का स्वागत करते हैं हमारे और आपकी इस प्यारे से परिवार jay mahadev vidyakul पे। और आज हम बात करने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ के जो बच्चे एग्जाम दे चुके हैं, काफी बच्चों के लगातार मैसेज आ रहे थे, लगातार फोन आ रहे थे कि सर प्रैक्टिकल हमारे अभी नहीं हुए हैं और प्रैक्टिकल में हम Project में क्या बना लें, हमारा VIVA किस तरह से होगा। तो कुछ Project में जो आप बना सकते हो और किस तरह से इस पे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इस पर डिस्कस करेंगे। और देखो, इससे डरना नहीं है, सबसे बड़ी बात समझ लो, VIVA लेने वाला भी एक इंसान ही आएगा, वो हो सकता है तुम्हारे एक दो नंबर काट ले, इससे ज्यादा नंबर नहीं काटेगा। तो Project में आप किन किन चीजों को बना सकते हो क्लास ट्वेल्थ की फिजिक्स से और किस तरह से VIVA होगा। बेटा आप सबसे पहले, जैसे कुछ बच्चों ने ट्रांसफार्मर बनाया होगा, बहुत ही फेवरेट टॉपिक होता है ट्रांसफार्मर, क्लास ट्वेल्थ के बच्चे ट्रांसफार्मर बना के जाते हैं। अब देखिए, जब आप एग्जामिनर के पास जाओगे तो एग्जामिनर सबसे पहले आपसे पूछेगा Project में क्या बनाए। भाई ऐसे मोड़ के आप ले गए, आपसे पूछा क्या बनाए, आपने कहा ट्रांसफार्मर। तो पहले वो आपको ट्रांसफार्मर से रिलेटेड कुछ बेसिक चीजें पूछेगा। और एक बात याद रखना, वो पहले तुम्हारा लेवल चेक करता है कि तुम किस लेवल पे बात कर सकते हो। तुमसे पहला क्वेश्चन पूछा कि ट्रांसफार्मर किस सिद्धांत पे कार्य करता है। अब आप मुंह बनाए इसे खड़े हो, अब मुंह बनाए इसे खड़े हो तो अगला क्वेश्चन तुमसे पूछा ही नहीं करेगा, कहेगा ठीक है बेटा जाओ। तो बहुत छोटे छोटे क्वेश्चन पूछा जाएगा। जैसे मैं इसके क्वेश्चन की बात करता हूँ, एक एक टॉपिक। आपने ट्रांसफार्मर बनाया तो आप इस तरह से पूरा ट्रांसफार्मर की कोड बनाओगे, ठीक है, यहाँ पे इनपुट दिखाओगे कि हम यहाँ पे इनपुट दे रहे हैं, ठीक है, उसके बाद यहाँ पे आउटपुट दिखाओगे, प्राइमरी सेकेंडरी कॉइल बनाओगे, ये सब कुछ। और आपके Project में सब कुछ मेंशन होना चाहिए कि ये हमारी प्राइमरी कॉइल्स हैं, ये हमारी सेकेंडरी कॉइल्स हैं, ये मैग्नेटिक लाइंस है, ये आयरन कोर है। ये आप हिंदी में भी लिख सकते हो, ये आप इंग्लिश में भी लिख सकते हो, चाहे हिंदी में लिखो चाहे इंग्लिश में भी लिखो, ठीक है। अब देखिए इससे क्वेश्चन क्या पूछा जाए, जैसे आपसे पूछ लिया किस सिद्धांत पे कार्य करता है, तो आपको पता है ट्रांसफार्मर अन्योन्य प्रेरण म्यूचुअल इंडक्शन के सिद्धांत पर कार्य करता है। आपसे पूछ लिया ट्रांसफार्मर कितने प्रकार के होते हैं, तो आप बताओगे सर दो तरह के होते हैं, एक स्टेप अप ट्रांसफार्मर होता है, एक स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर होता है। आपसे ज्यादा नहीं चाहिए, चार छह दस क्वेश्चन पूछना उसको। अब उसने पूछा स्टेप अप ट्रांसफार्मर क्या होता है, तो आपने बना बताया कि सर जो प्रत्यावर्ती विभव को बढ़ा दे, स्टेप अप मतलब प्रत्यावर्ती विभव को बढ़ा दे, उसको स्टेप अप ट्रांसफार्मर कहते हैं। आपसे पूछा स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर क्या है, वह ट्रांसफार्मर जो प्रत्यावर्ती विभव को घटा दे, कम कर दे, उसे स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर कहते हैं। अब आपसे पूछ सकता है बेटा यहाँ पर जो आयरन कोर लगाई जाती है ये लेमिनेटेड क्यों होती है, इन इनको पटलित क्यों किया जाता है, ठीक है, लेमिनेटेड क्यों होती है, तो ये कारण आपको।
इसमें भंवर धाराओं से क्या नुकसान होता है, इसके अंदर कूलेंट शीत क्या बोलते हैं उसे, प्रशीतक, हाँ हिंदी में बोलते हैं प्रशीतक, कूलेंट क्यों डाला जाता है, जो ऑयल भरा जाता है वो क्यों डाला जाता है, ठीक है, या ट्रांसफार्मर घूं घूं की आवाज क्यों करता है। तो इस तरह के बहुत छोटे छोटे, मतलब देखिए आप जो Project में बनाइएगा उस पर आपकी पूरी पकड़ होनी चाहिए, उस पे आप डिटेल में पढ़ लीजिएगा, वो आपसे एक एक लाइन के छोटे छोटे प्रश्नों को पूछेगा। तो ये बात हो गई ट्रांसफार्मर की। आप कुछ बच्चे ट्रांसफार्मर बनाए होंगे तो उसके सिद्धांत पे कितने प्रकार का होता है, कैसे होता है, इसका ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो क्या होता है, परिणमन अनुपात, इसमें ऊर्जा हानि क्या होती है, ये लेमिनेटेड क्यों होती है, इसके अंदर कूलेंट क्यों भरा जाता है, ठीक है, ये सारी चीजें आपको याद होनी चाहिए, दिमाग में होनी चाहिए। इतने छोटे छोटे प्रश्न आपसे पूछेगा, डरना नहीं है, कॉन्फिडेंट होकर के जवाब देना, गलत जवाब मत देना, जो पता हो वही दो, नहीं सॉरी सर बोल दो, बस हो गया, बात खत्म। जैसे कुछ बच्चों ने बनाया होगा ये, कुछ बच्चों ने बनाया होगा ये half wave rectifier, half wave rectifier, अर्ध तरंग दिष्टकारी। क्या बनाया होगा बच्चा? अर्ध तरंग दिष्टकारी। मैं कुछ फेवरेट टॉपिक ही लिया हूं भाई, बाकी आप जो मर्जी हो बनाए होगे, नहीं बनाए होगे तो बना लेना। अब हाफ वेव रेक्टिफायर आपने बनाया, अर्ध तरंग दिष्टकारी, तो आपसे सबसे पहले पूछ लिया कि दिष्टकारी क्या होता है, आप ये जवाब दो भाई। प्रश्न आपके Project आपसे केवल पूछेगा, उतने में इस प्रश्न बन गया। दिष्टकारी क्या होता है पहले ये बताओ। तो दिष्टकारी होता है जो प्रत्यावर्ती विभव को यानी प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में परिवर्तित करे, ठीक है, उसे हम दिष्टकारी कहते हैं। क्यों इसे यूज करते हैं? क्योंकि हमारे ज्यादातर इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस डीसी वोल्टेज पे काम करते हैं और हमारे घरों में जो लाइट आती है वो एसी होती है। तो एसी टू डीसी कन्वर्ट करने के लिए हम लोग जिस यंत्र का, जिस डिवाइस का उपयोग करते करते हैं उसको दिष्टकारी रेक्टिफायर कहते हैं। दो तरह के होते हैं, half wave rectifier, full wave rectifier. अब आपसे पूछे अर्ध तरंग दिष्टकारी क्या है, तो आप कह सकते हो जो प्रत्यावर्ती धारा के पूर्ण एक चक्र में से अर्ध चक्र का आउटपुट दे। ये देखिए, पूर्ण एक चक्र में से अर्ध चक्र से धारा प्राप्त होगी और अगले अर्ध चक्र से धारा प्राप्त नहीं होगी, फिर अगले अर्ध चक्र से धारा प्राप्त होगी, अगले अर्ध चक्र से धारा प्राप्त नहीं होगी। तो बड़ा सिंपल सा जवाब है सर, अर्ध तरंग दिष्टकारी क्या है, तो आप कह सकते हो जो प्रत्यावर्ती धारा के पूर्ण एक चक्र में से अर्ध चक्र से आउट मतलब निर्गत धारा दे, आउटपुट दे, उसे हम अर्ध तरंग दिष्टकारी कहते हैं। जो पूर्ण चक्र से धारा दे उसे हम पूर्ण तरंग दिष्टकारी कहते हैं। ये तो दिष्टकारी क्या होता है, क्यों यूज होता है, ये बात हो गई। अब बात आती है, अब आपसे पूछा इसमें ये ट्रांस ये क्या लगा है, आपसे Project आपका आपके सामने खुलवा लिया गया, आप इतने बड़े Project बना लिए गए, सामने खुलवा लिया गया। अब आपसे एग्जाम ने पूछा बेटा ये क्या लगाए हो, तो आपको पता होना चाहिए कि इसमें मैंने ये क्या क्या चीजें लगाई हैं। तो बेटा यहाँ पे लगाया जाता है ट्रांसफार्मर। क्या लगाया जाता है? ट्रांसफार्मर। और आप इन सारी चीजों को मेंशन करिएगा कि क्या लगा है, ट्रांसफार्मर। अब आपसे पूछा ट्रांसफार्मर क्यों लगाए, तो आप बता सकते हो कि सर यहां से जो इनपुट देंगे वो प्रत्यावर्ती विभव का देंगे, और प्रत्यावर्ती विभव को कम ज्यादा करने के लिए हम ट्रांसफार्मर का उपयोग करते हैं। तो यहां से विभव को कम ज्यादा करने का काम करते हैं। अच्छा, उसके बाद आपसे पूछ लिया ये क्या लगा है, तो इसको आप बता सकते हो ये लोड प्रतिरोधक लगा है, लोड प्रतिरोधक लगेगा। आपसे पूछा कि बताइए इसमें आउटपुट कहां से मिलेगा, तो आप बता सकते हो सर इस लोड प्रतिरोधक के दोनों सिरों से हमें आउटपुट मिलेगा। ठीक है, आपसे पूछा कि ये पीएन डायोड कैसा है, फॉरवर्ड बायस है कि रिवर्स बायस है, अग्रदिशिक अवस्था में है कि पश्चिम दिशिक अवस्था में है, तो आप बता सकते हो कि सर ये अग्रदिशिक अवस्था में लगा हुआ है, अग्रदिशिक अवस्था में लगा हुआ है। अब बेटा यहीं पे फिर एक प्रश्न बन गया कि अग्रदिशिक क्या होता है, पश्चिम दिशिक क्या होता है। भाई वो एक इंसान है, मेरे मेरे हूबहू क्वेश्चन वो नहीं पूछ सकता, मैं भी बच्चों का बहुत VIVA लिया अपने टीचिंग एक्सपीरियंस में। तो सामने वाला बच्चा क्या होता है, किस लेवल का है, उसके आधार पे प्रश्न बनते हैं। हमने उससे दो प्रश्न पूछा, एक प्रश्न पूछा मुंह बनाए खड़ा, कहते बेटा ठीक है जाओ, और आप प्रश्नों का जवाब देते गए तो आपके प्रश्नों पर प्रश्न बनते चले जाएंगे। आपसे हमने पूछा ये क्या लगा है, आपने कहा पीएन डायोड। हमने कहा कौन सी बाइसिंग, आपने कहा फॉरवर्ड बाइसिंग, अग्रदिशिक अवस्था में। हमने आपसे पूछा अग्रदिशिक क्या होता है, तो आपको ये भी बताना पड़ेगा कि सर जब हम पी क्षेत्र को पॉजिटिव सिरे से एन क्षेत्र को निगेटिव सिरे से जोड़ देते हैं तो अग्रदिशिक होता है, और जब पी को निगेटिव से और एन को पॉजिटिव से जोड़ते हैं तो पश्चदिशिक होता है। तो इस तरह से आप हाफ वेव रेक्टिफायर को पूरा डिफाइन करना, ठीक है। देखिए मैं कह रहा हूं जिस टॉपिक को चार्ट पे बनाओ उस टॉपिक पे आपकी पकड़ अच्छी होनी चाहिए, उस टॉपिक की एक एक बात आप उस चित्र को देखकर एक बार अपने आप से प्रश्न पूछना कि ये क्यों लगा है, ये क्या है, आउटपुट कहाँ से मिलेगा, इनपुट कहाँ से मिलेगा, ये क्या काम करता है, इसकी क्या अवस्था है, ये सब पता होना चाहिए। और एक चीज याद रखना, जब भी हाफ वेव रेक्टिफायर जैसे बना रहे हो तो आप एक तो ये पूरी डिवाइस बनाए हो, मेरी बात को समझना, एक ये पूरी डिवाइस बनाए हो कि किस तरह से हमारी डिवाइस होगी, और उसके बाद उससे क्या आउटपुट मिलेगा, मेरी बात समझ रहे हो ना, आपने ये इनपुट दिया, ये आउटपुट मिला, ये भी आपको दिखाना पड़ेगा। अच्छा, इसी तरह से कुछ बच्चों ने फुल वेव रेक्टिफायर, ये तो हाफ वेव रेक्टिफायर है, ऐसे भी बना सकते हो, और थोड़ा सा आसान है ये वाला भी बना सकते हो। इसमें हमने ज्यादा झाम ताम नहीं दिखाया, यहाँ सीधे दिखाया कि ये डायोड लगा हुआ है, टी फॉर ट्रांसफार्मर लगा हुआ है, लोड रेजिस्टेंस लगा हुआ है, ठीक है। यहाँ पे ये हमने इनपुट है और ये सीधे सीधे दिखा दिया आउटपुट। तो मैंने बहुत दो ठो सिंपल इमेज ली है और इस तरह से भी आप बना सकते हो, लेकिन आपको पता होना चाहिए यहाँ पे क्या लगा हो।
एसी मेंस है, यहाँ से डीसी प्राप्त होता है, ये आपको बताना पड़ेगा, ठीक। चलिए, कुछ बच्चों ने प्रिज्म बनाया होगा भाई, कुछ बच्चों ने प्रिज्म बनाया होगा, ऑप्टिक्स आसान होती है, उन्होंने प्रिज्म बना लिया। अब आपने प्रिज्म बना लिया, अब प्रिज्म सबसे पहले आपसे पूछा प्रिज्म क्या होता है, तो आप बताओगे प्रिज्म कांच का ऐसा समांग पारदर्शी माध्यम है जो कांच के दो समतल पृष्ठों से किसी कोण पर झुका, झुका होता है, ये बता सकते हो। आपसे पूछा बेटा ये प्रिज्म से आपने क्या दिखाया है, आपने ऐसा ही चित्र बनाया, बढ़िया लाल पीला हरा नीला कलर से मैंने देखा, लड़कियां बहुत खासकर बनाती हैं, लड़कियों का सबसे फेवरेट टॉपिक होता है क्योंकि उनको इस तरह से रंग बिरंगा Project अच्छा लगता है। लेकिन इस तरह का Project अगर बनाए, आपसे पूछा बेटा ये क्या दिखाए, तो आपको बताना पड़ेगा सर ये प्रिज्म द्वारा वर्ण विक्षेपण दिखाया गया। अब चलिए प्रश्न शुरू होते हैं, वर्ण विक्षेपण क्या होता है, तो बताओगे किसी प्रिज्म पर जब श्वेत प्रकाश को आपतित कराते हैं तो अपने सभी अवयवी रंगों में विभक्त हो जाता है, इस घटना को वर्ण विक्षेपण कहते हैं। अच्छा, अब यहाँ पे आपसे पूछ लिया कि सबसे ज्यादा विचलन किस रंग का होता है, तो आप बताओगे बैगनी रंग का होता है। सबसे कम विचलन किसका होता है, लाल रंग का होता है। बैगनी रंग का विचलन सबसे ज्यादा क्यों होता है, अब ये कॉन्सेप्ट वाले प्रश्न बन गए, तो आपको बताना पड़ेगा कि इसका अपवर्तनांक सबसे ज्यादा होने के कारण इसका विचलन सबसे ज्यादा, इसका अपवर्तनांक सबसे कम तो इसका विचलन सबसे कम, इस तरह से आप बता सकते हो, ठीक है। अच्छा, इसमें मध्यवर्ती रंग कौन सा होता है, तो बच्चे तुरंत कहते हैं तीन इधर से हटाओ तीन इधर से हटाओ, ये मध्यवर्ती रंग है, जबकि आपको पता होना चाहिए ये गलत है। इसका मध्यवर्ती रंग पीला रंग माना जाता है। कौन सा रंग माना जाता है, पीला रंग माना जाता है, क्योंकि इन दोनों रंगों की तरंग दैर्ध्य इन चार रंगों की तरंग दैर्ध्य के बराबर होती है, तो इसलिए हम इस जो ये हमें प्राप्त होता है स्पेक्ट्रम, इस स्पेक्ट्रम का मध्यवर्ती रंग पीला रंग होता है। अच्छा, आपसे पूछा वर्ण विक्षेपण क्षमता क्या होती है, तो बता सकते हो किसी प्रिज्म के द्वारा रंगों को अलग अलग करने की क्षमता वर्ण विक्षेपण क्षमता होती है। तो बच्चों घबराना नहीं है, आराम से बताना है, ठीक है। अच्छा, आपसे पूछा प्रिज्म के अपवर्तनांक का फॉर्मूला बताओ, आपने तुरंत बताया एन बराबर sine A plus delta M by two upon में sine A by two. Be confident, तुरंत बताओ, आई बात समझ में? कॉन्फिडेंट रहना, तुरंत बताना, नहीं आता सॉरी सर बोल दो, एक नंबर दो नंबर कट जाएंगे, घबराना नहीं है। कुछ बच्चे तो ऐसे होते हैं, मैंने देखा अच्छे अच्छे टॉपर बच्चे होते हैं जिनको हमने साल भर पढ़ाया, जब उनके VIVA की बारी आई तो सामने बेचारे उनकी सटाकी पटाकी गुल गायब हो गए, उनके प्रश्न हुई गए, उत्तर ही गायब हो गए, और जबकि उसको आता रहता। कारण क्या होता है, वो बेचारा घबरा जाता है, घबराना नहीं है, ठीक है। आपने प्रिज्म बनाया, आप कुछ बच्चे हो सकता है ये बना लें मानव नेत्र। बायो वाले बच्चों का बड़ा फेवरेट टॉपिक होता है क्योंकि वो बायो में भी इसको पढ़ते हैं और फिजिक्स में भी पढ़ते हैं। अब आपने मानव नेत्र बना लिया, अब मानव नेत्र पे देखिए बहुत सारे प्रश्न बनते हैं।
मानव नेत्र में आप प्रत्येक अंग को दिखाओगे कि मांसपेशियां, जलीय द्रव है, नेत्र तारा, कॉर्निया, आइरिस, प्रकाश सिराएं, क्या क्या, ये सब बताओगे। अब आपसे इसमें पूछ लिया कि रेटिना की बेटा ये जो परत है इस पर प्रतिबिंब बनता है, आपने कहा हाँ सर। कैसा प्रतिबिंब बनता है? या आपसे मानव नेत्र से संबंधित पूछ लिया कि मानव नेत्र में कितने दृष्टि दोष होते हैं, तो दृष्टि दोष के बारे में आपको पढ़ा पढ़ना होगा। दूर दृष्टि दोष क्या होता है नेत्र में, निकट दृष्टि दोष क्या होता है, इसका निवारण कैसे करते हैं, इसका निवारण कैसे करते हैं, ठीक है। मैं केवल एक तरीका बताने आया हूं इस वीडियो में, ये नहीं बताने आया हूं कि ये पढ़ लो यही कल पूछ लेगा। भाई उसका कोई मानक नहीं है, उसका कोई मानक नहीं है। सामने वाला बच्चा किस लेवल का है उसके बाद निर्धारित होता है कि उससे किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाए, लेकिन किस तरह से पूछे जाते हैं जनरली वो हम बात कर रहे हैं, ठीक है। दूरदृष्टि दोष क्या है तो आपको बताना पड़ेगा, जब दूर में दोष ना हो निकट में दोष हो तो दूरदृष्टि दोष। निकट दृष्टि दोष क्या है, जब निकट में दोष ना हो दूर में दोष हो तो निकट दृष्टि दोष। तो इस तरह से दूर दृष्टि दोष और निकट दृष्टि दोष को डिफाइन कर सकते हो। कारण, फिर निवारण, ठीक है। आपसे इसमें पूछ लिया, जैसे ये पूरा बना है, आपसे पूछ लिया बेटा कार्निया कहाँ होता, तो आप बताओगे सर ये नेत्र की सबसे ऊपरी परत कार्निया होती है। आपसे पूछ लिया नेत्रदान करते हैं तो क्या ये पूरा नेत्रदान होता है, तो डीप में पढ़े होगे तो पता होगा केवल कार्निया जाता है, ठीक है। आपसे पूछा इन प्रकाश सिराओं का काम क्या होता है, ये क्या करती है नेत्र में, कई प्रश्न बनते हैं भाई। तो आपने बताया सर यहाँ से जब किसी व्यक्ति को देखते हैं तो प्रकाश किरण नेत्र लेंस से अपवर्तित होकर रेटिना पे प्रतिबिंब बनाती है और वो प्रतिबिंब प्रकाशीय सिग्नल से वैद्युत सिग्नलों में चेंज होकर के प्रकाश सिराओं के माध्यम से हमारे ब्रेन को जाता है। ये डिटेल पता होनी चाहिए, जो भी बनाना वो आपको पढ़ना चाहिए, आपको पता होना चाहिए पीत बिंदु क्या है। आप बताओ पीत बिंदु क्या है? रेटिना की परत पर वह बिंदु जहां पर बना प्रतिबिंब सबसे स्पष्ट होता है उसको पीत बिंदु कहते हैं, येलो स्पॉट। अंध बिंदु कहा क्या होता है? रेटिना की परत पर वह बिंदु जहां पर बनने वाले प्रतिबिंब को हम स्पष्ट नहीं देख पाते हैं या देख ही नहीं पाते हैं उसको हम अंध बिंदु कहते हैं, ब्लाइंड स्पॉट कहते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें देखिए जब भी बनाओ तो उस प्रोजेक्ट से पहले खुद से प्रश्न पूछ लेना और उसके बाद एग्जामिनर तो आपसे पूछ लेगा। और भी जैसे ये बहुत ही अच्छी चीज है full wave rectifier, what is full wave rectifier बना सकते हो आप। फुल वेव रेक्टिफायर में आपने दिखाया कि पहले आपसे पूछा फुल वेव रेक्टिफायर क्या है, जो प्रत्यावर्ती धारा के पूर्ण चक्र से आउटपुट दे उसे फुल वेव रेक्टिफायर कहते हैं। आपसे इसमें पूछा बेटा आपने दो डायोड क्यों लगाए हैं, तो आपने बताया कि प्र, प्रथम अर्धचक्र को डायोड D1 से आउटपुट मिलेगा और द्वितीय अर्धचक्र का डायोड D2 से आउटपुट मिलेगा। अब बात आई आउटपुट कहां से मिलेगा, तो आप बताओगे सर यहां पर ये जो लोड रेजिस्टेंस लगा है बीच में, इसके दोनों सिरों से हमें आउटपुट मिलेगा, और वो कैसा आउटपुट होगा, डीसी आउटपुट होगा। आपसे पूछा अभी कि भैया जब हाफ वेव रेक्टिफायर बनाते हो तो लोड रेजिस्टेंस यहाँ लगा होता है, अब की यहाँ क्यों लगाए हो बीच में? तो आपको बताना पड़ेगा सर इसकी हमने सेंट्रल टैपिंग की है, हिंदी में बोले केंद्रीय अंश निष्कासित, इतनी खतरनाक हिंदी होती है। तो आप पूछेगा सेंट्रल टैपिंग क्या होती है, तो आप बोलोगे ट्रांसफार्मर की सेकेंडरी कॉइल के मिड पॉइंट से आउटपुट को जोड़ना, यही सेंट्रल टैपिंग कहलाती है। ठीक है, तो इस तरह की चीजें पढ़ते रहना आराम से, जो भी बनाना उस पर अच्छी पकड़ बनाए रखना। और एक चीज बता दे, जरूरी नहीं है कि तुम्हारे प्रोजेक्ट से पूछे, कई बार तो ऐसे ऐसे बच्चे आते थे हम लोग के सामने, तो उनसे पूछना पड़ता था बेटा अच्छा चलो तुम ए प्लस बी का स्क्वायर बता दो, वो भी नहीं बता पाता था, उससे पूछना पड़ता था गोले का आयतन बता दो। ठीक है, तो आप अपने आप को रिलैक्स करें, जो आपको आता होगा वही बता के आओगे, परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। ठीक है, इतना टेंशन मत लो इसके वजह से कि आपका VIVA खराब हो जाएगा। आप कॉन्फिडेंट होके जाना, रिलैक्स मूड से VIVA देना, और जो पूछे आता हो तो बोल जवाब दो, नहीं तो सॉरी सर बोल के आगे बढ़ जाना। ठीक है, चलते हैं, बाकी मेरी बेस्ट विशेष आपके साथ है, आप एकदम से अच्छे से देकर आओगे। All the very best, bye bye.